Realme ने लाँच कर दिया है, Realme GT7 Pro और यह स्मार्टफोन इसलिए क्रेजी है क्योंकि यह एक ऐसे प्रोसेसर के साथ आने वाला जो कि यह भी इंडिया के इंदर लाँच हुआ है Snapdragon 8 Elite जो कि यह स्मार्टफोन फर्स्ट स्मार्टफोन होने वाला है जो इस performance के साथ आपको दिखने को मिलेगा और मेरे साब से यह स्मार्टफोन काफी crazy भी होने वाला है कुछ कुछ चीजे जो है मेरे साब से इसमे थोड़ी सी कमी की गई है बट performance area जो इसका बहुत जादा crazy होने वाला है तो चले फिर वीडियो को start करें तो अगर वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आसी वीडियो करते रहते हैं सबसे पहले बात करते हैं के design के बारे में तो design में मुझे इतना जादा कुछ crazy नहीं लगा बहुत सारे लोगों ने बोला है कि बहुत जादा माश औरेंज है और मुझे काफी ज़दा यह जो कलर है मतलब काफी अट्रेक्टिव और न्यू कलर लगा है अगर बात करें इसके बारे में तो बैक में आपको यह पर गोरिलाग्रास का प्रोडेक्शन आपर देखने को मिलता है फ्रेंट में गोरिलाग्रास 7i का प्रोडेक्शन देखने को मिलता है और जो पूरी बॉडडी है वो आपको अपको अपको सुर्वात में बता दूँ यहां पे जो इसका पॉल्ट यूस किया गया है वो USB 2.0 है तो वो मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं है क्योंकि इसकी प्राइजिंग 50,000 के उपर आने वाली है और 50,000 के उपर के स्मार्टफोन के इंदे 2.0 मेरे साब से वर्थिट नहीं है बाकि बात करेंगे डिस्प्ले के बारे में इसके अंदर देखने को मिलती है 6.67 इंच की 1.5 के 80 LTPO डिस्प्ले जो की 128 की रेफरेश्ट री साथ आती है साथ में आपको 6500 की ब्राइटनेस देखने को मिलती है जो की भाई काफी जादा ब्राइट है मतलब आउड़र कंडिशन या इंड़र कंडिशन में काफी क्रेजी आपको देखने को मिलती है और LTPO पैनल है तो जो रेफरेश्टेट है वह 180-1808 की बीच में शुट भी होता रहता है और अगर बात करें यहां पे बेजल्स के बारे में बहुत ही क्रेजी बेजल्स आपको देखने को मिलें क्योंकि फ्लैक्षी के स्मार्टफोन है तो यहां पे बहुत कम देखने को मिलेंगे और अगर बात करें, आपर performance के बारे में, जो की सबसे जादा इसका crazy feature है, आपको देखने को मिलता है, snapdragon 8 light processor, जो की भाई साथ, अगर start करें, N22 score से, तो यहाँ पे आपको 2.8 million scores आपको देखने को मिलते हैं, और अगर बात करें, पी geekbench के score के बारे में, तो यहाँ पे इसने apple क को भी पीजे छोड़ दिया है, आपर जो multi core का score है, यह आपको देखने को मिलता है, दरजार के ओपर, जो की काफी जादा crazy है, अगर आपर गेम्स की बात करें, तो यहाँ पे आपको Genshan Effect के अंदर आपको 59 FPS देखने को मिलते हैं, और अगर आप BGMI वगेरा या और other games के लो और अभी यह कम हीट कर रहा है, और performance भी काफी तगली दे रहा है, इसके अंदर आप higher settings पे games वगेरा, सब कुछ खेल सकते हो, और जैसे कि आपको पता realme UI कितना जादा crazy है, जो की color always tie up है, यहाँ पे आपको Android 15 देखने को मिलता है, realme UI है, और smoothness, चाहे scrolling कर तो, चाहेँ आप क्योंकि नया processor है, update to update यह दीरे दीरे साही हो जाएगा, क्योंकि realme यह अपडेट दिया उसके बाद काफी improvement देखने को मिला है, तो maybe हम लोग सोच सकते हैं कि आगे चल के future में और भी चीज़े improve हो सकती है, अगर बात करें इसके variants यह बारे में 12 256 variant आपको base variant देखने को मिलता अगर बात करें, और AI feature के बारे में आपको आजकर आए AI बात करना है, तो एक बात करना है तो यह इसके बात कर लिगते हैं यह आपको AI BLURD देखने को मिल जाता है तो यह 50 Megapixel के 2 sensor आपको देखने को मिलते हो प्लस 8 Megapixel का आपको अल्टरा वाइड भी देखने को मिलता है अब यह 8 Megapixel का अल्टरा वाइड ना मैं आपको आगे बता हूँगा क्या दिक्कत हो रहा है इसके विसे बाकि तीनों sensor वह आपको यहापे सोनी के देखने को मिलते है फ्रन्ट में आपको solar Megapixel और मेन कैम्रा के 50 Megapixel का वह आएमेक्स 906 आपको देखने को मिलता है और सारे असेंस सोनी के हैं अगर बात करें अब परफॉर्म्स के बारे में आप यहाप क्या मिलते हैं बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं जासे कि आप जूम कर सकते हो कि परिस्कोप लेंस आपको देखने को मिलता है 3X का जहां पर आप अगर जूमिंग अबिल्टीस की बात करें तक आप जूम कर सकते हो आपको देखने को देखने को देखने को मिलते हैं तो मेरे साब से यह इशू आपको देखने को मिलता है तो मेरे साब से यह इशू आपको देखने को मिलता है तो मेरे साब से यह इशू आपको देखने को देखने को मिलते हैं मुझे लगता है कि और अपडेट्स के बाद यह साथ इस शुल्ट हो सकती है बड़ आट मेगापिसल वाला वह सौल्ट नहीं होगा तो कैमरा प्रोसेसिंग मुझे इतनी जाद अच्छी नहीं लेगी बात करें एक और फीचर के बारे मुझे काफी जादा अमेजिंग लाकि कि इसके अंदर जो इस सेंसर काफी क्रेजी है जिसके वैसे इसके अंदर IP69 की रेटिंग आपको देखने को मिलती है तो अगर आपको वाटर के अंदर वीडर रगॉर्ड अगरा करनी है तो टच वगरा काफी जी तरीके से काम करती है तो मेरे साब से यह स्मार्टफोन काफी क्रिटिकल है और अभी यह नए प्रोसेसर के साथ आया तो मैं एक्जेक्टि आपको यह नहीं कह सकता हूं कि आप यह स्मार्फोन को देखो भी का इसका कैमरा भी मुझे इतना ज्यादा अच्छा नहीं लगा दूसरी चीज अगर आप पेपर कॉंप्रोमाइस की बात करें तो काफी साथ चीजों में परचेस की है कि जैसे बैटरी भी आपको इसको देखने को मिलती है और तो मुझे ऐसा लगता है कि यहां पे जो थोड़े इस्व्स आपको देखने को मिलती है तो अभी आप मुझे कि यह smartphone अभी थोड़ा सा over the situation में है जिसके लिए मैं एक confirmation जो target है वो आपको दे नहीं सकता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि यह smartphone अभी worth it नहीं है पाकि आप लोग क्या सोथे? कमेंट आप से कमेंट ज़रू बताएगा वर विडिवसार विडिव को लाइक करेगा चलिए फिर आच को विडिवसार था ही ठाक्स फो नच